Subscribe now and press the bell icon. Never miss an update.
Hello दोस्तों, स्वागत है सभी का इस यूट्यूब चैनल पर। साथियों, आज मैं आपको विश्लेषण और संश्लेषण दोनों विधियां पढ़ाने वाला हूं। बहुत ही शानदार और बहुत ही महत्वपूर्ण क्लास ये होने वाली है। तो मित्रों, ये जो क्लास है, देखिए गणित शिक्षण के लिए विशेष उपयोगी है, विज्ञान के लिए विशेष उपयोगी है और एसएसटी वालों के लिए भी ये क्लास उपयोगी है। तो मित्रों, शुरू करते हैं क्लास को। लेवल फर्स्ट, लेवल सेकंड सभी के लिए उपयोगी है। अगर वीडियो अच्छा लगता है तो वीडियो को लाइक करके जाना लास्ट में, ठीक है। अभी भले आप लाइक मत करो, लेकिन लास्ट में ज़रूर लाइक करके जाना अगर अच्छा लगता है तो। तो मित्रों, टीचिंग मेथड की 72 क्लास लेकर आपके लिए लाया हूँ अब, और बहुत ही जल्द, ठीक है, बहुत ही जल्द, ज़्यादा समय नहीं है, शिक्षण विधियों का कोर्स आपके पूरा हो जाएगा। मित्रों, विश्लेषण विधि और संश्लेषण विधि आप सभी को पता है, प्रत्येक एग्जाम में आती है और बहुत ही महत्वपूर्ण प्रश्न यहाँ से बन जाते हैं। आपका प्रश्न एक भी बार नहीं जाएगा अगर आपने पूरा वीडियो देखा तो। शुरू करते हैं मित्रों, विश्लेषण विधि पहले पढ़ेंगे, उसके बाद में पढ़ेंगे संश्लेषण विधि। साथियों, यह विद्यार्थियों को व्यापक ज्ञान प्रदान करने के लिए उपयोगी विधि है। विश्लेषण विधि की यदि मैं बात करूं, अगर आपको छात्रों को, बच्चों को विश-, विश्लेषित करते हुए, ठीक है, विस्तृत ज्ञान आपको अगर बच्चों को प्रदान करना है तो आप विश्लेषण विधि का प्रयोग कर सकते हो। तो अगर एग्जाम में पहला प्रश्न तो यहाँ से बन जाता है कि विद्यार्थियों को व्यापक ज्ञान प्रदान करने के लिए उपयोगी विधि कौन सी है, विश्लेषण विधि। मित्रों कैसे हैं, क्योंकि विश्लेषण विधि में प्रत्येक चीज को अच्छी तरह से देखा जाता है, किसी भी चीज को छोड़ा नहीं जाता, डिटेल से बिल्कुल एक एक तथ्य को इसमें रखा जाता है, इसलिए तो इसे विश्लेषण विधि कहेंगे। साथियों, कार्ल जुंग, युंग या यंग तीनों एक ही है, अलग-अलग बुक में अलग-अलग नाम आता है, एग्जाम में भी अलग-अलग नाम आता है, लेकिन कार्ल जुंग, कार्ल युंग और कार्ल यंग तीनों एक ही है। इस कार्ल जुंग ने विश्लेषण विधि की एक परिभाषा दी है जो बहुत बार एग्जाम में पूछी जा चुकी है, और ये परिभाषा को अच्छी तरह से आप रट लीजिए, याद कर लीजिए। हालांकि एक बार अगर आपने इस परिभाषा को देख लिया तो फिर आप उसको याद रख सकते हो। बहुत ही सरल और शानदार परिभाषा इन्होंने दी है। देखिए, कार्ल जुंग का कहना था कि संश्लेषण विधि का तात्पर्य घास के ढेर में से तिनका खोजना है, जबकि विश्लेषण विधि में घास के ढेर से तिनका स्वयं बाहर आ जाता है। देखिए कितनी बड़ी बात है ये, ठीक है, इनके कहने का मतलब समझे। इसके बाद में अपन संश्लेषण विधि पढ़ेंगे, लेकिन संश्लेषण विधि का जिक्र इन्होंने किया है कि संश्लेषण विधि का तात्पर्य है घास के ढेर में से तिनका खोजना, कि घास के ढेर में से आप तिनका खोजते हो वो तो है संश्लेषण विधि, लेकिन यदि आप विश्लेषण विधि का प्रयोग करते हो तो उस घास के ढेर में से तिनका स्वयं बाहर आ जाता है। मित्रों, ये कथन इतना ज़्यादा प्रसिद्ध है कि अलग-अलग एग्जाम में कई बार ये, अ, जो कथन है ये पूछा जा चुका है। तो ये कथन किसके द्वारा कहा गया था? कार्ल जुंग के द्वारा। कार्ल युंग या कार्ल यंग, तीनों में से एक ही नाम आएगा, एक साथ आपके दो या तीन नाम नहीं आ सकते। तो मित्रों आपका आंसर कार्ल जुंग रहेगा। अब यहाँ पर देखिए, जो विश्लेषण विधि है इसमें तीन शिक्षण सूत्रों का प्रयोग किया जाता है। कौन कौन से तीन शिक्षण सूत्र हैं देखिए, पहला शिक्षण सूत्र आता है अज्ञात से ज्ञात की ओर, दूसरा शिक्षण सूत्र आता है प्रमाण से प्रत्यक्ष की ओर, और तीसरा सूत्र आता है निष्कर्ष से परिकल्पना की ओर। मित्रों ये जो तीनों शिक्षण सूत्र है, इन तीनों शिक्षण सूत्रों का प्रयोग विश्लेषण विधि के अंतर्गत किया जाता है। अब देखिए, कई बार यहाँ से प्रश्न बन सकता है कि निम्न में से कौन सा विश्लेषण विधि का शिक्षण सूत्र नहीं है। तो ये तीनों तो विश्लेषण विधि के शिक्षण सूत्र है, और इनके अलावा जो कोई भी आपके विकल्प में शिक्षण सूत्र आता है वो आपका विश्लेषण विधि का शिक्षण सूत्र नहीं रहेगा। तो आपको अच्छी तरह से याद रखना है, अज्ञात से ज्ञात की ओर, प्रमाण से प्रत्यक्ष की ओर और निष्कर्ष से परिकल्पना की ओर। बिल्कुल एक एक चीज का विश्लेषण यहाँ पर किया जाता है। जैसे मैं आपको एक उदाहरण बताना चाहूँगा यहाँ पे कि 25 मीटर कोई खेत है जो जिसकी चौड़ाई 25 मीटर है, सॉरी जिसकी लंबाई 25 मीटर है और चौड़ाई कितनी है, 10 मीटर है। अब खेत के चारों तरफ तार लगाने के लिए एक किसान को कितने मीटर तार लगाने की आवश्यकता होगी? तो अगर आप इस सवाल को विश्लेषण विधि के माध्यम से करोगे, क्वेश्चन क्या है, 25 मीटर तो उसकी लंबाई है और 10 मीटर चौड़ाई है, चारों तरफ अगर आपको तार लगाना है तो कितने मीटर तार की आपको जरूरत पड़ेगी। इस सवाल को यदि विश्लेषण विधि से किया जाए तो कैसे किया जाएगा, देखिए अगर आप इस सवाल को विश्लेषण विधि से करोगे तो सबसे पहले कि विश्लेषण विधि से आपको हल करना है तो सबसे पहले एक भुजा की लंबाई आपको पता है कि 25 मीटर है, और अगर जो आयताकार खेत है तो आमने सामने की भुजा बराबर होती है आयत में, तो दूसरी भुजा की लंबाई भी कितनी रहेगी, 25 मीटर रहेगी। मित्रों यहाँ पर दोनों भुजाओं की कुल लंबाई निकालेंगे तो कुल लंबाई कितनी निकली, 25 प्लस 25 बराबर 50 मीटर। ये तो दोनों भुजाओं की लंबाई निकली। अब चौड़ाई निकालेंगे, एक भुजा की चौड़ाई दे रखी है, कितने मीटर दे रखी है, 10 मीटर दे रखी है, तो दूसरी भुजा की चौड़ाई भी कितनी रहेगी, 10 मीटर, क्योंकि आमने सामने की भुजा इसमें बराबर होती है। अब देखिए कुल चौड़ाई कितनी होगी, 10 प्लस 10 बराबर 20 मीटर, 20 मीटर तो कुल चौड़ाई होगी और 50 मीटर कुल लंबाई होगी इसकी। अब यहाँ पर लंबाई प्लस चौड़ाई दोनों को जोड़ लिया तो 50 प्लस 70 बराबर, सॉरी 50 प्लस 20 बराबर 70 मीटर कुल उसका परिमाप निकला। तो किसान को 70 मीटर तार की वहाँ पर आवश्यकता होगी उस खेत के चारों तरफ तार लगाने के लिए। तो मित्रों इस प्रकार से अगर किसी क्वेश्चन को बिल्कुल विश्लेषित तरीके से किया जाता है तो उसको ही विश्लेषण विधि कहते हैं। इसमें किसी भी तथ्य को नहीं छोड़ा जाता है, ठीक है। ये होती है विश्लेषण विधि। आया थोड़ा समझ में? कितने शिक्षण सूत्रों का प्रयोग किया जाता है? तीन शिक्षण सूत्रों का।
इस विधि में एक प्रश्न क्या बनता है, कार्ल जुंग की परिभाषा का। और अगर आपको छात्रों को व्यापक ज्ञान प्रदान करना है तो वहां पर भी आप विश्लेषण विधि का प्रयोग कर सकते हो। नेक्स्ट इसके गुण देखेंगे मित्रों की विश्लेषण विधि के क्या-क्या गुण हैं। पहला गुण आता है वैज्ञानिक विधि है, ठीक है। वैज्ञानिक कैसे है, प्रत्येक तथ्य को अच्छी तरह से देखा जाता है, बिल्कुल एक निश्चित तरीके से इसमें कार्य किया जाता है, इसलिए ये वैज्ञानिक विधि है। छात्रों को व्यापक ज्ञान प्राप्त होता है, ठीक है। व्यापक ज्ञान कैसे प्राप्त होगा कि एक एक तथ्य को आप बता रहे हो बच्चों को तो व्यापक ज्ञान ही प्राप्त होगा। सूत्र से तो ऐसे थोड़ी कि डायरेक्ट ही निकाल दिया कि ये लो ये फलाना ढिकाना ये आपका सॉल्यूशन, ऐसा तो नहीं हो रहा है ना। एक एक तथ्य को इसमें बताया जा रहा है तो छात्रों को व्यापक ज्ञान इससे प्राप्त होता है। प्राप्त ज्ञान स्थायी व व्यवहारिक होता है। व्यवहारिक, इसमें कोई ट्रिक नहीं होती है, इसमें कोई सूत्र नहीं होता है, इसमें कोई शॉर्टकट नहीं होता है, इसलिए छात्र क्रिया करके यहाँ पर सीखेंगे व्यवहारिक रूप से, अतः वो जो ज्ञान प्राप्त करेंगे वो ज्ञान कैसा होगा मित्रों, स्थायी होगा। छात्र क्रियाशील रहते हैं और रेखा गणित की ये सर्वश्रेष्ठ विधि है। अंडरलाइन कर लेना कि रेखा गणित शिक्षण की सर्वश्रेष्ठ विधि कौन सी है, तो वहां पर आपका आंसर रहेगा रेखा गणित शिक्षण की सर्वश्रेष्ठ विधि आती है vishleshan vidhi. क्या आती है, vishleshan vidhi. अच्छी तरह से इसको याद कर लेना, नोट कर लेना अगर पता नहीं है तो, और अगर पता है तो आप बहुत अच्छी तैयारी कर रहे हो, ठीक है। नेक्स्ट इसके दोष देखेंगे मित्रों कि इस विश्लेषण विधि के क्या क्या दोष है। पहला देखेंगे अमनोवैज्ञानिक विधि है। मैंने इसके गुणों में लिखाया था आपको वैज्ञानिक विधि है, ठीक है, वैज्ञानिक विधि लिखाया था क्योंकि प्रत्येक तथ्य एक निश्चित तरीके से प्रस्तुत किया जाता है। लेकिन अमनोवैज्ञानिक, तो वैज्ञानिक और अमनोवैज्ञानिक में बहुत बहुत फर्क हो जाता है। वैज्ञानिक मतलब विज्ञान के सिद्धांतों पर आधारित और अमनोवैज्ञानिक मतलब मनोविज्ञान के सिद्धांतों पर आधारित ये विधि नहीं है, ठीक है। मनोवैज्ञानिक जो सिद्धांत है मनोविज्ञान के, उसके सिद्धांतों के आधारित आधार पर यह विधि नहीं है, इसलिए ये विधि क्या है, एक अमनोवैज्ञानिक विधि है। सैद्धांतिक ज्ञान प्राप्त नहीं होता है, सिर्फ व्यवहारिक ही ज्ञान इस विधि से प्राप्त होता है। समय अधिक लगता है, टाइम भी बहुत ज़्यादा लगता है, विद्यार्थियों को बहुत अधिक अनावश्यक क्रियाएं करनी होती है और अध्यापक इस विधि से शिक्षण में रुचि नहीं लेते हैं क्योंकि बहुत ज़्यादा क्रियाएं करनी पड़ती है, एक एक चीज़ को विस्तार पूर्वक समझाना पड़ता है। आपका जो सिलेबस है वो भी इस विधि से आप पूर्ण नहीं कर सकते, समय बहुत ज़्यादा लग जाता है। तो मित्रों ये इस विधि के क्या किस में आते हैं, दोष में आ जाते हैं। अब बात करने वाले हैं संश्लेषण विधि के बारे में। जैसे मैंने आपको विश्लेषण विधि समझाई है, बिल्कुल उसी तरह अच्छी तरह से बिल्कुल संश्लेषण विधि भी आपको मैं समझाने वाला हूं। तो मित्रों संश्लेषण विधि के तो जनक भी यहाँ पर दे रखे हैं। संश्लेषण विधि के यदि जनक की बात की जाए तो इसके जनक है अरस्तु, ठीक है। संश्लेषण विधि के जनक कौन है, अरस्तु। वैसे जो विश्लेषण और संश्लेषण विधि है ये एक दो वैसे तो एक दूसरे की बिल्कुल उल्टी विधियां हैं ये, विपरीत, लेकिन एक दूसरे की विपरीत होने के बाद भी संश्लेषण और विश्लेषण विधि को एक दूसरे की पूरक विधि कहा जाता है। शायद मैंने इस चीज़ को लिखा नहीं है, तो आप इस चीज़ को अच्छी तरह से नोट कर सकते हैं कि संश्लेषण विश्लेषण विधि एक दूसरे की है, तो वहाँ पर विकल्प में आपके विपरीत विपरीत भी आएगा और आपके पूरक भी आएगा, लेकिन आपका आंसर क्या रहेगा, पूरक आंसर बिल्कुल सही रहेगा। तो मित्रों, संश्लेषण विधि के जनक है अरस्तु। देखिए संश्लेषण विधि क्या होती है, जब अध्यापक ज्ञान को एकत्रित करके व्यवस्थित स्वरूप में प्रस्तुत करते हैं तो इसे ही संश्लेषण विधि कहा जाता है। देखिए विश्लेषण विधि में तो ज्ञान को बिखेरा जाता है और संश्लेषण विधि में ज्ञान को इकट्ठा किया जाता है। विश्लेषण व संश्लेषण विधियां एक दूसरे की पूरक मानी जाती है। हाँ ठीक है, सॉरी लिख दिया, मुझे ध्यान नहीं रहा था। विश्लेषण और संश्लेषण विधियां एक दूसरे की क्या मानी जाती है, एक दूसरे की पूरक विधियां हैं, न कि एक दूसरे की विरोधी। इसमें भी तीन शिक्षण सूत्रों का प्रयोग होता है। जो आपने विश्लेषण विधि में शिक्षण सूत्र पढ़े हैं वो उससे उल्टा कर लीजिए। जैसे वहां पर था अज्ञात से ज्ञात की ओर, यहाँ पर है ज्ञात से अज्ञात की ओर, वहां पर था प्रमाण से प्रत्यक्ष की ओर, यहाँ पर है प्रत्यक्ष से प्रमाण की ओर, वहां था निष्कर्ष से परिकल्पना की ओर और यहाँ पर है परिकल्पना से निष्कर्ष की ओर। मतलब पूरा उल्टा यहाँ पर है, ठीक है। जो विश्लेषण विधि में शिक्षण सूत्र है उसके बिल्कुल उल्टे शिक्षण सूत्र संश्लेषण विधि में प्रयोग किए जाते हैं। मैं इसका आपको बिल्कुल उदाहरण के माध्यम से किस प्रकार संश्लेषण विधि का प्रयोग किया जाता है ये बताता हूँ कि जैसे पहले वाला ही सवाल है, आपका क्वेश्चन पहले वाला ही है, 25 मीटर तो लंबाई है, 10 मीटर चौड़ाई है। अब यहाँ पर आपको इसका परिमाप निकलना है, निकालना है। अगर आप इसको संश्लेषण विधि से करते हो तो कैसे करोगे, देखिए सबसे पहले सूत्र लिखोगे आयत का परिमाप। आयत का परिमाप होता है, सूत्र होता है ये दो कोष्टक लंबाई प्लस चौड़ाई कोष्टक बंद। अब यहाँ पर आपको इस सूत्र के आधार पर डायरेक्टली निकाल सकते हो कि दो कोष्टक लंबाई कितनी है 25, चौड़ाई कितनी है 10, दोनों को जोड़ा 35, कोष्टक हटाया गुणा किया दोनों को दो इंटू पैंतीस बराबर सत्तर मीटर तार की आवश्यकता होगी। तो बड़े ही शॉर्ट में, ठीक है, कम समय में ही आप समस्या का समाधान कर सकते हो। लेकिन यहाँ पर आपको सैद्धांतिक ही ज्ञान मिलेगा, यहाँ पर आपको व्यवहारिक ज्ञान की प्राप्ति नहीं होती है। और ये जो दोनों विधियां हैं ये दोनों एक दूसरे की पूरक विधियां हैं। इसके गुण देखेंगे मित्रों, संश्लेषण विधि के क्या-क्या गुण हैं। पहला है बाल केंद्रित व मनोवैज्ञानिक विधि है, वैज्ञानिक विधि है, प्राप्त निष्कर्ष वैध व विश्वसनीय होते हैं, क्योंकि ठीक है इसमें जो निष्कर्ष निकाले जाते हैं वो बिल्कुल विश्वसनीय और वैध रहेंगे, क्योंकि सूत्रों के माध्यम से आप गलत नहीं कर सकते। सैद्धांतिक ज्ञान यहाँ पर प्राप्त हो जाता है आपको।
तो फिर कमी क्या रहेगी? व्यवहारिक ज्ञान आपको प्राप्त नहीं होता है। छात्रों को अनावश्यक क्रियाएं करने की आवश्यकता नहीं होती है, जबकि विश्लेषण विधि में अनावश्यक क्रियाएं करने की आवश्यकता होती थी। पाठ्यक्रम समय से समाप्त हो जाता है और वहाँ पर पाठ्यक्रम समय से समाप्त नहीं हो पाता है। इसके दोष देखेंगे तो रटने की प्रवृत्ति का विकास होता है। जो सवाल आप सूत्र पर आधारित करते हो उन सवालों को आप उन सूत्रों को एक बार रटते हो, फिर रटी रटाई प्रणाली को आप काम में लेते हो। प्राप्त ज्ञान स्थायी नहीं होता है, सॉरी, ठीक है, प्राप्त ज्ञान स्थायी नहीं होता है। ये नहीं शब्द टाइपिंग में हो गया है, तो इसके लिए हम आपसे माफ़ी चाहते हैं कि ये जो नहीं शब्द है आप समझिए इस चीज़ को, प्राप्त ज्ञान स्थायी नहीं होता है, ये मिसटाइप हो गया है, सॉरी इसके लिए, ठीक है। तीसरा है व्यवहारिक ज्ञान इस विधि से प्राप्त नहीं होता है, इससे सिर्फ सैद्धांतिक ज्ञान की ही प्राप्ति होती है और इस विधि में छात्रों को व्यापक ज्ञान भी प्राप्त छात्र नहीं कर पाते हैं, क्योंकि शॉर्ट और स्वीट, शॉर्ट एंड स्वीट्स काम इसमें किया जाता है, तो व्यापक ज्ञान यहाँ पर प्राप्त नहीं होता है। तो मित्रों ये है विश्लेषण और संश्लेषण विधि। आपका एक भी क्वेश्चन बाहर नहीं जाएगा अगर आप इन दोनों विधियों को अच्छी तरह से पढ़ चुके हो। तो मिलते हैं बहुत ही जल्द अगले वीडियो में। सभी दोस्तों का बहुत बहुत धन्यवाद। आपका सुबह आठ बजे जो शिक्षण विधियों का टेस्ट है दोनों लेवल के लिए, एम पी टेट हो, सी टेट हो, यू पी टेट हो, रीट हो, सभी के लिए, तो आठ बजे आप वो टेस्ट जरूर दें। मिलते हैं दोस्तों आठ बजे वाले शिक्षण विधियों के टेस्ट में।